करेंगे मौसम की खबर के साथ। तो Madhyapradash में मानसून की एंट्री होने के बाद अब असर भी दिखाई दे रहा है। कई जिलों में तेज हवाओं के साथ बारिश का अलर्ट जारी किया गया। शुक्रवार दोपहर तेज हवाओं और गरज चमक के साथ Bhopal में मूसलाधार बारिश हुई। एक घंटे में करीब एक इंच बारिश हुई है। कई जगह पानी भी भर गया। Bhopal के अलावा सिवनी और रेहटी में भी बारिश हुई। इसके अलावा गुना के बमोरी क्षेत्र में भी बारिश के साथ ओले गिरे हैं। तो Bhopal, सिवनी और रेहटी की तस्वीरें आप देख रहे हैं। Madhyapradash में मानसून ने दस्तक दी है और Bhopal, सिवनी और रेहटी में आप तस्वीरें देख सकते हैं। कई जिलों में तेज हवाओं के साथ बारिश का अलर्ट भी जारी किया गया। वहीं तेज हवाओं और गरज चमक के साथ राजधानी Bhopal में मूसलाधार बारिश हुई है। एक घंटे में करीब एक इंच बारिश हुई। कई जगह पानी भी भर गया और वाहनों को खासी परेशानी हुई। दूसरी तरफ तस्वीरें आप देख रहे हैं, सिवनी और रेहटी में भी बारिश हुई है। ज्यादा जानकारी हम लेंगे संवाददाता वासु चौरे लाइव हमारे साथ जुड़ गए हैं, सीधे उनका रुख करते हैं। वासु, मानसून की एंट्री प्रदेश में हो चुकी है। राजधानी Bhopal में भी पिछले दो से तीन दिनों से लगातार बारिश का दौर जारी है। ये बताइए, मौसम विभाग की तरफ से क्या कुछ कहना है, क्या अलर्ट जारी किया गया है?
बिल्कुल जया, देखिए पश्चिम उत्तर बंगाल की ओर एक कम दबाव का क्षेत्र बन रहा है जिसका असर साफ तौर पर Madhyapradash में देखने को मिल रहा है, जिसके चलते Madhyapradash की राजधानी Bhopal समेत अन्य कई जिलों में जो बारिश का दौर है वो बीते 48 घंटों में जारी रहा है। विशेष रूप से अगर हम बात करें तो Bhopal, इंदौर, उज्जैन, जबलपुर वो संभाग हैं जहां पर अच्छी बारिश अब तक हो चुकी है और जून की में जो बारिश का सामान्य कोटा होता है, क्योंकि पंद्रह जून तक जो प्री मानसून एक्टिविटीज़ है वो चलती रहती हैं, लेकिन इसके बावजूद भी अभी पंद्रह जून आने में वक्त है और जो सामान्य बारिश है उससे कहीं अधिक जो बारिश है वो अब तक Madhyapradash में हो चुकी है और अनुमान यही है कि इसी तरह से जो बारिश का क्रम है वो जारी रहेगा। मानसून जो कि 20 जून के करीब MP में दस्तक देने वाला था और 24 से 25 जून तक पूरे प्रदेश में सक्रिय होने वाला था, वो आ, पहले ही Madhyapradash में दस्तक दे चुका है। हालांकि कुछ जिले अभी भी ऐसे हैं जहां पर बारिश नहीं हुई है, वहां पर अनुमान यही है कि 20 जून के आसपास तक जो मानसून है वो पहुंच जाएगा और मौसम विभाग का कहना यह है कि इस बार अच्छी बारिश होगी, सामान्य बारिश होगी और जो बारिश है वो कहीं ना कहीं किसानों के लिए भी लाभदायक साबित होगी, क्योंकि ये बोनी का समय है और इस समय अगर जो खेत है उनको पर्याप्त पानी मिल जाता है तो निश्चित तौर पर जो फसलें हैं उनकी क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा अच्छी हो जाती है। और इससे पहले नौ तपा का जब समय चल रहा था, जब हमने देखा तो लोग ह्यूमिडिटी, उमस के कारण काफ़ी परेशान नजर आ रहे थे, लेकिन जिस तरीके से बीते दिनों बारिश हुई है कहीं ना कहीं आम लोगों को गर्मी से भी राहत मिली है। जया।
बिल्कुल वासु, आम लोगों को गर्मी से राहत मिली, किसानों के लिए ये बारिश अच्छी साबित हो सकती है। लेकिन अगर Bhopal की बात की जाए, क्योंकि इस बारिश के बाद निगम प्रशासन की भी पोल खुली है। हमने पिछली बारिश में भी देखा है कई जगह पर दावे ज़रूर किए जाते हैं, लेकिन नालों में पानी भरना और उसके बाद लोगों को खासी परेशानी होती, कई हादसे भी होते हैं। इस बार निगम कितना तैयार है, क्या तैयारियां पूरी कर ली गई है मानसून को देखते हुए?
बिल्कुल जय, देखिए हर साल बारिश के पहले जो शहर की जो नालियां हैं, नाले हैं और सेंसिटिव स्पॉट्स हैं, उनका ऑडिट निगम के द्वारा किया जाता है और इसकी तैयारी अभी चल रही है। हालांकि अभी हमने देखा कि बारिश के पहले लगातार कोविड नाइन्टीन का जो संक्रमण काल चल रहा था, ऐसे में जो निगम का अमला है, राजस्व का अमला है, स्वास्थ्य विभाग का अमला है, वो लगातार कोविड को लेकर व्यवस्थाएं बनाने में जुटा हुआ था। तो इससे कहीं ना कहीं जो आ, बीती बारिश में जिस तरीके की कठिनाइयाँ लोगों को सामने आई, ऐसी खबरें ज़रूर सामने आई कि कहीं पर पानी जल भराव की स्थिति हो गई, लोगों को गड्ढों की वजह से काफ़ी ज़्यादा परेशानी हुई। कुछ रोड ऐसी हैं जो अभी भी डेवलप हो रही हैं या फिर कच्ची रोड्स हैं, वहां पर काफ़ी लोगों को परेशानियों का सामना करना पड़ा। कई जगह नालियां भर गई जिसके चलते भी दिक्कत हुई। खासतौर पर जो Bhopal के निचली बस्ती इलाके हैं वहां पर मानसून के चलते कुछ ज़्यादा ही परेशानियां सामने आती हैं जया। लेकिन उम्मीद यही है कि जिस तरीके के दावे जिला प्रशासन और नगर निगम नगर निगम की ओर से किए जाते हैं कि तमाम जो व्यवस्थाएं हैं वो बहुत बेहतर रहेंगी, लोगों को परेशानियों का सामना नहीं करना पड़ेगा, तो आने वाले समय में ये व्यवस्थाएं भी दुरुस्त होंगी और जो बारिश के साइड इफेक्ट्स होते हैं, लोगों को परेशानियां होती हैं, उससे बहुत हद तक बचाव हो सकेगा।
बिल्कुल, बहुत धन्यवाद आपका वासु फिलहाल जानकारी साझा करने के लिए। तो आपको बता दें कि Madhya Pradesh में मानसून ने दस्तक दे दी है। राजधानी Bhopal में भी मानसून सक्रिय हो गया और एक इंच बारिश हुई है राजधानी Bhopal में। इसके साथ ये भी बता दें कि तेज बारिश के साथ Madhya Pradesh में अब आंधी तूफान के साथ बारिश का दौर जारी है, लेकिन कई जगह पर लोगों को खासी परेशानियों का सामना भी करना पड़ रहा है। इसके साथ ही Madhya Pradesh के साथ ही छत्तीसगढ़ की यदि बात की जाए तो यहाँ भी मानसून एक्टिव हो गया है। राजधानी रायपुर में बारिश का दौर देखने को मिला। गर्मी और उमस से बेहाल लोगों को राहत मिली है। छत्तीसगढ़ में इसके साथ ही धमतरी जिले में भी अच्छी बारिश हुई, जिससे मौसम सुहावना हो गया। मौसम विभाग के मुताबिक आने वाले दिनों में बारिश का ये दौर जारी रहेगा, जिससे तापमान में और गिरावट आएगी।